Hi friends, welcome back to my YouTube channel SHAKTI PHARMA. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे CRPF ASI PHARMACIST NONTECHNICAL PART 3B। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं Numerical Aptitude Mcq 26 to 30। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं Numerical Aptitude के top 5 MCQ with explanation. Question number 26। चलिए दोस्तों क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं। एक्स की उम्र 36 वर्ष एवं वाई की उम्र 16 वर्ष है, तो कितने वर्षों में एक्स की उम्र वाई की उम्र की दोगुनी होगी? तो दोस्तों इस तरीके के क्वेश्चन को हम एक्स मान के करते हैं, एक्स मान के भी कर सकते हैं और डायरेक्ट ऑप्शन के थ्रू भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक्स मान के करेंगे। तो दोस्तों हम मान लेते हैं कि एक्स की उम्र ए वर्ष बाद वाई की उम्र की दोगुनी हो जाएगी। तो हम इसको लिखेंगे 36 plus A is equal to कितनी हो जाएगी, दो गुनी दो ब्रैकेट के अंदर 16 प्लस ए, ऐसे ही लिखेंगे ना। चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे हम, तो ये हो जाएगा हमारा 36 plus A is equal to इधर हो जाएगा हमारा 16 दूनी बत्तीस, बत्तीस प्लस टू ए, टू ए। तो दोस्तों टू ए यानी ए को जब हम इधर लेके आएंगे तो टू ए में से ए जाएगा तो हमारा बच जाएगा ए, और 36 में से 32 जाएगा तो हमारा ए is equal to निकल के आ जाएगा हमारा 4। तो यानी ए, ए वर्ष हमने ए माना था, तो यानी 4 वर्ष बाद उसकी आई, तो हमारी 4 वर्ष बाद दो गुनी हो जाएगी। तो हमारा ऑप्शन कौन सा ठीक हो गया, ऑप्शन बी। अब इसको ऑप्शन से कैसे करेंगे दोस्तों, ऑप्शन से अगर हम सॉल्व करें इसको, चलिए देखते हैं ऑप्शन से कैसे सॉल्व करेंगे। हम्म, दे रहा है कि एक्स की उम्र 36 वर्ष है, तो पहला ऑप्शन ए ले लेते हैं हम, पहला ऑप्शन ए लेते हैं। तो 36 में 3 जोड़ेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा 39, और 16 में 3 जोड़ेंगे तो 19। तो अब दोस्तों ये देखिए, क्या 19 का अगर 2 गुना कर दें तो क्या 39 बैठ रहा है? नहीं, क्योंकि 19 दूनी 38 होता है। तो ये हमारा ऑप्शन रॉन्ग हो गया पहला। अब दूसरा देखते हैं, अगर 36 में 4 जोड़ दें तो कितना हो जाएगा 40, और 16 में 4 जोड़ दें 20, तो देखिए 20 का अगर 2 गुना करें तो क्या 40 है? तो हाँ बिल्कुल है, 20 दूनी 40, तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो दोस्तों I hope that आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, पंद्रह आदमी एक काम को बीस दिनों में कर सकते हैं, दस आदमी इसके दो गुने काम को समाप्त करने के लिए कितने दिन लेंगे? तो दोस्तों इस तरीका का अगर क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है तो ये डायरेक्ट फॉर्मूले से होगा। तो इसके लिए हमको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है हमारा? सीधा सा फॉर्मूला है M one D one upon W one is equal to M two D two is equal to W two. बस ये फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। अब ध्यान देंगे, एम वन, एम वन यानी पंद्रह आदमी रहेंगे हमारे, कितने दिन? बीस दिन यानी डी वन, और कितना कार्य करते हैं तो ये एक काम करते हैं तो डब्ल्यू वन की वैल्यू एक रहेगी। एम टू, एम टू मतलब दस आदमी और डी टू कितने, डी टू मतलब कितने दिन ले रहे हैं तो डी टू की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है यहाँ पे, और डब्ल्यू टू यानी दो गुना काम तो दो, डब्ल्यू टू की वैल्यू हमारी दो आएगी। तो यहाँ पर हमें डी टू की वैल्यू ज्ञात करनी है। चलिए अब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, देखते हैं। एम वन यानी पंद्रह आदमी, तो पंद्रह आदमी बीस दिन में कितना काम करते हैं? एक काम, ठीक, इज इक्वल टू फिर क्या है दस आदमी, एम टू यानी दस आदमी कितने दिन में, डी टू की वैल्यू दी नहीं है तो डी टू हमें ज्ञात करना है। कितना काम करते हैं? दो गुना, तो दो गुना मतलब टू। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कैसे करेंगे सॉल्व। तो सीधा एक जीरो से एक जीरो चला जाएगा, ये हो जाएगा हमारा पंद्रह दूनी तीस और तीस दूनी साठ, तो डी टू की वैल्यू निकल के आ जाएगी हमारी D two is equal to sixty, क्योंकि ये जब हमारा इधर आएगा तो गुणा हो जाएगी, तो डी टू की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटी। तो देखिए सिक्सटी हमारा कौन से ऑप्शन में, तो ऑप्शन बी, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो दोस्तों आई होप दैट क्लियर, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारह गाय एक साथ सात दिनों में सात सौ छप्पन किलो घास खाती हैं, तो दस दिनों में पंद्रह गायों से कितनी घास खाई जाएगी? तो दोस्तों अभी जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था बिल्कुल वैसे ही सॉल्व होना है। देखिए और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। एक बार इसको और सॉल्व कर लेते हैं, इसमें सेम वही फॉर्मूला लगेगा। फॉर्मूला एक बार और लिख लेते हैं ताकि आपको याद हो जाए अच्छे से। चलिए लिखते हैं, फॉर्मूला क्या है हमारा, M one D one upon W one is equal to M two D two is equal to W two. तो दोस्तों ये फॉर्मूला आई होप दैट आपको याद हो गया होगा। चलिए फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। बारह गाय एक साथ सात दिनों में सात सौ छप्पन किलो घास खाती हैं, तो गाय कितनी है बारह, सात दिनों में कितनी घास खाती हैं? सात सौ छप्पन किलो। चलिए अब इधर देखते हैं। तो पंद्रह गाय दस दिनों में कितनी घास खाएंगी, यानी डब्ल्यू टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमको। तो दोस्तों चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, बहुत ही सिंपल है ये भी। सॉल्व करेंगे तो बारह से हम सबसे पहले सात सौ छप्पन को अगर काटें, देखिए कैसे कटेगा ये, बारह बारह छंग बहत्तर बचा तीन, बारह छंग बहत्तर, ये हो गया छत्तीस, तो बारह तिया छत्तीस, तो ये हमारा तिरसठ बार में गया। फिर सात से काट देंगे तो ये गया सात नेम तिरसठ, ठीक है। तो ये अब हमारा इधर गुणा में आ जाएगा नौ, पंद्रह गुणा दस गुणा नौ हो जाएगा, तो W two is equal to W two is equal to हो जाएगा हमारा W two is equal to हो जाएगा पंद्रह गुणा दस गुणा नौ, तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह ढाई एक सौ पचास, एक सौ पचास गुणा नौ, और इसको अब गुणा करते हैं नौ जीरो जीरो, नौ पंजे पैंतालीस का पाँच, नौ एक नौ, नौ और चार तेरह, तो कितना हो गया हमारा तेरह सौ पचास। तो देखिए दोस्तों तेरह सौ पचास कौन सा ऑप्शन है, तो हमारा ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अब तो अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो लगातार सम संख्याओं का गुणनफल पाँच सौ अट्ठाईस है, तो छोटी संख्या ज्ञात करें। तो दोस्तों इस तरीके का अगर क्वेश्चन को हम एक्स मान के करने लगे तो काफ़ी समय बर्बाद हो जाएगा, तो हमको इसको डायरेक्ट गो थ्रू ऑप्शन से सॉल्व करना है। अगर इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन आते हैं तो डायरेक्ट हम ऑप्शन से सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन ध्यान से एक बार फिर पढ़ते हैं। दो लगातार सम संख्याओं का गुणनफल, सम संख्याएं आप जानते ही हैं दो चार छः आठ दस, यानी जो दो से डिवाइड हो जाएं वो सम संख्याएं होती हैं। तो उनका गुणनफल कितना है पाँच सौ अट्ठाईस, तो छोटी संख्या ज्ञात करनी है। तो दोस्तों ये सारी ऑप्शन में हमारी छोटी संख्याएं दी हैं, तो माना कि पहली ए ए ऑप्शन रख के देखते हैं। तो पहली संख्या हमारी क्या है अठारह है, तो दूसरी सम संख्या अठारह के बाद क्या होगी, दूसरी सम संख्या होगी हमारे अठारह के बाद बीस, बीस ही होगी ना, हाँ बीस होगी। तो अब हम देखते हैं ये क्या कह रहा है, सम संख्याओं का गुणनफल, तो दोनों का गुणनफल पाँच सौ अट्ठाईस है क्या, चेक करते हैं। चलिए चेक करते हैं। अट्ठारह जीरो जीरो, अट्ठारह दूनी छत्तीस, तो ये हमारा तीन सौ साठ बैठ रहा है, यानी ये ऑप्शन हमारा सही नहीं बैठ रहा, तो ये ऑप्शन तो हमारा हो गया गलत। चलिए अब दूसरा देखते हैं। पहली संख्या क्या है हमारी बीस, तो दूसरी क्या होगी, बीस के बाद होगी बाईस। चलिए अब बीस और बाईस की गुणा करते हैं।
बीस और बाईस की गुणा करेंगे तो बीस गुणा बाईस, बीस दूनी चालीस, चालीस का हो गया हमारा जीरो, फिर बीस दूनी चालीस, चालीस और चवालीस, तो ये चार सौ चालीस हो गया। तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत है, ठीक है। अब तीसरा देखते हैं, पहली तीसरा ऑप्शन लगा के देखते हैं, तो बाईस, दूसरी सम संख्या हो जाएगी चौबीस, तो अब चौबीस और इसकी गुणा करते हैं हम, तो बाईस चौक होता है हमारा अट्ठासी हासिल आठ, बाईस दूनी चवालीस, चवालीस और आठ हो गया हमारा बावन। तो इनका गुणा करा तो हमने कितना आ गया पाँच सौ अट्ठाईस। और ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, संख्याओं गुणनफल पाँच सौ अट्ठाईस है, तो यानी पाँच सौ अट्ठाईस मैच कर गया ये, तो हमारा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी। तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। ओके दोस्तों, अगर इस तरह के क्वेश्चन हो तो डायरेक्ट हम ऑप्शन से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरीका के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं। एक चिड़ियाघर में मोर और चीता हैं, यदि उनके सिरों की संख्या 400 और पैरों की संख्या 1160 है तो चिड़ियाघर में मोरों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमें चिड़ियाघर में मोरों की संख्या ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम ये ध्यान देंगे, मोर, मोरों के कितने पैर होते हैं, तो मोर के दो पैर होते हैं। और चीता के कितने पैर होते हैं, चीता के चार। ठीक है, सबसे पहले याद रखना है। और सिरों की संख्या 400, तो सिर तो दोनों के ही बराबर होते हैं, तो यानी सिरों की संख्या 400 है, तो मतलब मोर और चीता मिलाकर हमारे पास कुल 400 हैं। ठीक, तो इस तरीका के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें एक सीधा सा फॉर्मूला याद करना है। फॉर्मूला क्या होगा देखते हैं। चलिए, फॉर्मूला है हमारा L by two minus H, ये फॉर्मूला लगाना है। एल मतलब लेग्स और एच मतलब हेड। ये फॉर्मूला जब हम अप्लाई करेंगे तो चार पैरों वालों के, चार पैरों वालों की संख्या निकल आएगी। ठीक है, फोर लैक्स वालों की संख्या निकल आएगी। और फोर लैक्स की संख्या निकल आएगी हमारे पास तो टू लैक्स की आराम से निकल आएगी। जब हम टोटल में से फोर लैक्स घटा देंगे तो हमारी टोटल संख्या निकल आएगी। चलिए अब अप्लाई करते हैं। एल, एल की वैल्यू हो जाएगी हमारी 1160 और एच की वैल्यू हो जाएगी 400। चलिए अब इसको अप्लाई करते हैं। अप्लाई होगा हमारा 1160 डिवाइडेड टू माइनस एच मतलब 400, तो ये हमारा चला जाएगा दो पंजे दस, दो पंजे दस बच्चा एक, दो अट्ठे सोलह, यानी पाँच सौ अस्सी बार में चला जाएगा ये। तो पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ अस्सी माइनस चार सौ हम करेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा एक सौ अस्सी। तो दोस्तों ये जो एक सौ अस्सी हमारा निकल के आया है, ये चार पैरों वालों की संख्या निकली है। चार पैरों वालों मतलब चीता की संख्या। लेकिन हमें यहाँ पे क्वेश्चन में दे रखा है चिड़ियाघर में मोरों की संख्या। मोरों की संख्या मतलब दो पैरों वालों की संख्या ज्ञात करनी है। तो अगर हम ध्यान देंगे तो हमारे पास टोटल कितने जानवर हैं, चार सौ, और चार सौ में से अगर हम एक सौ अस्सी यानी चार पैरों वालों की संख्या घटा दें तो दो पैरों वालों यानी मोरों की संख्या निकल के आ जाएगी। चलिए अब घटाते हैं। अब हम चार सौ में से एक सौ अस्सी घटा दें तो जीरो, दस में से आठ दो, तीन में से एक दो, तो दो सौ बीस। तो दो सौ बीस हमारा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, बी। तो यानी मोरों की संख्या कितनी निकल के आ गई हमारी, दो सौ बीस। तो हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। और दोस्तों अगर आपने Numerical Aptitude का पार्ट ए नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पार्ट ए देखिए। दोस्तों अगर आप पार्ट सी चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching.